स्वागत है आप सभी का नए एक वीडियो लेक्चर में। उड़ीसा सर्कल का पोस्टमैन मेल गार्ड का 2020 का क्वेश्चन पेपर करेंगे इस वीडियो में। डिपार्टमेंट और जीके के सभी क्वेश्चंस को किया जाएगा। बाकी मैथ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर कर सकते हैं। और साथ में रेगुलर क्लासेस हमारी चल रही हैं, आप उनमें जुड़ना चाहते हैं तो ज़रूर स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ फाइल्स भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाएंगी और रेगुलर क्लासेस में आपको वीडियो लेक्चर्स मिल जाते हैं, हर एक टॉपिक के लिए पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी, डेली आपका एग्जाम लिया जाता है और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको करवाए जाते हैं, तो आप जरूर जुड़ के उनका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है, unclaimed and refused insured articles are returned at once to. लावारिस और मना की हुई बीमाकृत वस्तुओं को एक ही बार में किसे वापस लौटाना चाहिए? Office of posting for delivery to sender, return letter office for disposal, head office for disposal, या इनमें से कोई भी नहीं। तो जो भी आपके अनक्लेम्ड होते हैं लावारिस, लावारिस कौन से लेख होते हैं? जिनके एड्रेसी की मृत्यु हो चुकी है, यानी कि जिसके लिए वो लेख भेजा था उस व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है। रिफ्यूज्ड मना किए हुए जो भी बीमाकृत लेख होते हैं उनको निपटाने के लिए उन्हें क्या किया जाता है? ऑफिस ऑफ पोस्टिंग को भेजा जाता है। ठीक है, ऑफिस ऑफ पोस्टिंग क्या हो जाएगा आपका? Delivery post office which serves the address of sender. तो ये डेफिनेशन भी आ गई यहाँ पे ऑफिस ऑफ पोस्टिंग की। जो पोस्टिंग का कार्यालय होता है ये होता है क्या है? वितरण डाकघर जो प्रेषक के पते पर काम करता है उसको क्या कहते हैं? ऑफिस ऑफ पोस्टिंग कहते हैं। तो क्या किया जाएगा उस लेख को, ठीक है, उस बीमाकृत लेख को आपके ऑफिस ऑफ पोस्टिंग को भेजा जाएगा जहां से उसके सेंडर को, प्रेषक को उसका वितरण किया जाएगा। तो यहाँ पे कौन सी ऑप्शन सही हो जाएगी? A option. अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following is correct in case of undelivered postal articles of which the addressee is dead. अवितरित लेख जिनका प्राप्तकर्ता मर चुका है, लेखों के बारे में क्या सही है? ठीक है, ऐसा आर्टिकल जिसके प्राप्तकर्ता की मृत्यु हो चुकी है उसके बारे में हमें बताना है कौन सा सही है। फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास, ये article will not be detained in the post office to which it is addressed. संबोधित डाकघर में इसे रोकना नहीं चाहिए। जैसे आपके रजिस्टर्ड आर्टिकल्स होते हैं, अगर उनका प्राप्तकर्ता नहीं मिलता है तो उनको क्या किया जाता है? ऑफिस ऑफ डिलीवरी में रोक लिया जाता है। The article will be sent at once to R L O, ठीक है, लेख तुरंत आर एल ओ को भेजा जाना चाहिए। तो सेकंड क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी। ठीक है, अब दोनों ही सही है, उसको रोका नहीं जाएगा और आर एल ओ को भेजा जाएगा। नेक्स्ट है आपके पास, which of the following is correct, इनमें से कौन सा सही है? Village postman carry a small stock of postage stamps for sale to the rural public. ग्रामीण डाकिया ग्रामीण जनता को बिक्री के लिए डाक टिकटों का एक छोटा सा स्टॉक ले जाते हैं। यानी कि वो क्या करते हैं, अपने साथ जो डाक टिकट होते हैं, रेवेन्यू स्टैम्प भी होते हैं और दूसरे पोस्टेज वाले जो होते हैं, तो उनको अपने साथ लेके जाते हैं ताकि किसी को ज़रूरत हो तो वो उनको बेच सकें।
Village postman keep a stock of commonly required postal forms. उसके बाद ग्रामीण डाकिया सामान्यतः उपयोग होने वाले आवश्यक डाक प्रपत्रों का स्टॉक रखते हैं, यानी कि जो कॉमनली यूज होते हैं फॉर्म्स वो भी अपने साथ लेके जाएंगे। Village postman are authorised to book registered letters. ग्राम जो डाकिया होता है वो पंजीकृत पत्र बुक करने के लिए अधिकृत होता है और जिसके लिए वो रिसिप्ट भी दे सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा डी, ये सारी चीज़ें, ठीक है। वो small stock of postage stamps अपने साथ लेके जाएगा। कॉमनली रिक्वायर्ड पोस्टल फॉर्म्स जो होते हैं जिनकी ज़रूरत पड़ सकती है, सामान्यतः पड़ती है लोगों को, वो फॉर्म्स भी अपने साथ लेके जाएगा और इसके साथ वो पंजीकृत पत्र बुक भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what is the additional charge on the remitter applying for stopping the payment of EMO which has not been paid. EMO जिसका भुगतान नहीं किया गया हो उसका भुगतान रोकने के लिए प्रेषक पर कितना अतिरिक्त शुल्क लगाया जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक मनी ऑर्डर भेजा, मान लीजिए मैंने इलेक्ट्रॉनिक मनी ऑर्डर भेजा है किसी को, अब क्या हो गया, मेरी जिसके लिए मैंने भेजा उससे हो गई लड़ाई, अब मुझे या कि वो उसे देना नहीं है, ठीक है, वो उसके तक पहुंचना नहीं चाहिए, उसको भुगतान उसका ना किया जाए और मैं चाहता हूं कि उसे रोक लिया जाए। अगर उसका भुगतान नहीं हो, अगर हो चुका है तो वापस तो मांगने से रहे, लेकिन अगर उसका भुगतान नहीं हुआ है तो मेरे पास एक ऑप्शन होती है, मैं उसकी पेमेंट को रोक सकता हूँ और उसके लिए मुझे क्या देना पड़ेगा, क्या कमीशन लगेगा। Second commission equal to first no charges, second commission equal to half of the first commission या फिर डबल दी फर्स्ट कमीशन। तो पेमेंट रोकने के लिए कोई भी चार्जेस आपके नहीं लगेंगे। तो फोर्थ की से ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, बी। तो इसमें दो जगह आपकी कंडीशन बन जाती है, एक तो जहाँ पे आपसे चार्जेस लिए जाएंगे और दूसरी जहाँ पे चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। अब कहाँ कहाँ पे नहीं लिए जाएंगे, सबसे पहले आप जो उस कमीशन, जो उस मनी ऑर्डर की पेमेंट को रोकना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि अब उसका जो पे है उसको दिया जाए, वो आप वापस लेना चाहते हैं, तो उस चीज़ के लिए आपसे कोई भी एक्सेट्रा चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। लेकिन इस चीज़ में आपको ये ध्यान रखना, आपने जो पहले कमीशन दिया था वो रिफंड आपको नहीं होगा, ठीक है। उसमें क्या हो जाएगा कि जो मनी ऑर्डर की एक्चुअल में ओरिजिनल वैल्यू है सिर्फ वही आपको मिलेगी, उसके साथ जो कमीशन होगा वो आपको नहीं दिया जाएगा। दूसरी कंडीशन यहाँ पे क्या आ जाती है जिसमें आप चाहते हैं कि एड्रेसी का एड्रेस चेंज करना, यानी कि जो पेई है उसका प्राप्त करता है उसका एड्रेस आप चेंज करना चाहते हैं, तब भी आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। तीसरी कंडीशन क्या आ जाती है, आप उसमें चाहते हैं कि जो पेई है उसका नाम चेंज करना चाहते हैं। मान लीजिए पहले मेरे लिए भेजा था, अब आपने चाहा कि नहीं मुझे नहीं देना, आप किसी और को देना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में उसका नाम बदलना पड़ रहा है, ठीक है। नाम बदलने के लिए आपको चार्जेस देने पड़ेंगे और कितना कमीशन लगेगा, इक्वल टू फर्स्ट पहले कमीशन के बराबर। तो ये दो तीन कंडीशंस बनती हैं, एक ना एक क्वेश्चन जो है पूछ लिया जाता है।
What is the maximum weight of speed post letters and parcels permissible in India? Bharat में स्वीकार्य स्पीड पोस्ट पत्रों और पार्सल का अधिकतम वजन कितना है? 25 केजी, 30, 35 या फिर 50। तो कोई भी स्पीड पोस्ट आर्टिकल आप 35 किलोग्राम तक भेज सकते हैं। सी ऑप्शन आपकी सी आ जाएगी। What is the minimum amount of opening post office RD account? डाकघर आरडी खाता खोलने के लिए न्यूनतम राशि क्या है? आप आरडी का अकाउंट जो है मिनिमम कितने रुपए से खोल सकते हैं? तो कितने से खोल सकते हैं? हंड्रेड रुपीज़ से खोल सकते हैं ना, तो बी ऑप्शन आपकी सही आ जाएगी। और इससे ज़्यादा खुलवाना हो, ये पूछा जाता है कि भाई इसके बाद कितने के मल्टीपल में खुलेगा, तो सौ के बाद ये दस के मल्टीपल में खुल जाता है, ठीक है, एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ तीस, इस तरह से आगे ये बढ़ता जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपकी इसमें लिमिट मैक्सिमम कोई भी नहीं है, आप जितना मर्जी चाहें और जितने मर्जी चाहें अकाउंट आप खुलवा सकते हैं। What is the rate of interest for Sukanya Samriddhi account? Sukanya Samriddhi खाते के लिए ब्याज दर क्या है? तो ये है सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अब इसके साथ आपको क्या करना है, जितने भी इंटरेस्ट रेट है वो याद कर लेने हैं। पूछा क्या जाता है, कई बार पूछा जाता है, आपको दे दिए जाएंगे चार तरह के अकाउंट्स के नाम, आपको बताना होगा कि सबसे ज़्यादा जो इंटरेस्ट रेट है आपको कौन से अकाउंट पे मिलेगा। तो उस तरह से अगर पूछा जाए तो आपने सभी का किया है तभी आप बता पाएंगे, तो सभी इंटरेस्ट रेट आपको पता होने चाहिए। What is the last declared bonus for endowment assurance Santosh पर one thousand sum assured per year endowment assurance के लिए प्रतिवर्ष प्रति एक हज़ार रुपये की बीमित राशि के लिए अंतिम घोषित बोनस क्या है? फिफ्टी एट रुपीज़, ठीक है, एटी फाइव, फिफ्टी थ्री या फिर फिफ्टी टू। टू। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा एट्थ का? इसका सही आंसर आएगा डी, फिफ्टी टू रुपीज़, ठीक है, पर one thousand sum assured per year, यानी कि एक साल में एक हज़ार रुपये के जमा के ऊपर आपको बावन रुपये का इसमें बोनस दिया जाता है। डी ऑप्शन आपकी सही आ जाएगी। नेक्स्ट है आपके पास cash on delivery facilities available to which of the following customers subject to terms and conditions. निम्न में से किस ग्राहक के लिए नियम और शर्तों के अधीन कैश ऑन डिलीवरी सुविधा उपलब्ध है? Express parcel, business parcel, speed post या फिर ऑल ऑफ the above. तो इन सभी के लिए है, तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following can be defined as printed matter usually carrying a sales message. निम्न में से किसे मुद्रित सामान जो आमतौर पर संदेश ले जाता है किस इसके रूप में परिभाषित किया जा सकता है? Retail post, direct post, media post या फिर बिजनेस पोस्ट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आएगा बी, डायरेक्ट पोस्ट। अब डायरेक्ट पोस्ट में आप भेज सकते हैं, ठीक है, तो इसमें आपका दूसरा क्या होता है, ये एडवर्टाइजमेंट के लिए होता है, ठीक है, डायरेक्ट एडवर्टाइजमेंट आप करना चाहते हैं उसके लिए ये होता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आप अनएड्रेस्ड आर्टिकल्स भेजते हैं, ठीक है, इसमें कोई भी पता नहीं होता है, तो उस तरह के आर्टिकल्स भेजे जाते हैं, पैम्पलेट्स होती हैं, क्वेश्चनरीज होती हैं, तो इन सभी में क्या होते हैं, अनएड्रेस्ड, बिना पते वाले होते हैं। और मीडिया पोस्ट में क्या होता है, मीडिया पोस्ट में जो डाक आपकी होती है ना, डाक आपका विभाग है, उसमें जितने भी मीडिया है, चाहे वो आपका कौन सा मनी ऑर्डर है, पोस्ट बॉक्स है, ठीक है, पासबुक है, या पोस्टल आपके भवन जो भी हैं वो भी आपके एज उसमें यूज़ किए जाते हैं, वो उनके थ्रू भी क्या किया जाता है, एडवर्टाइजमेंट की जाती है, तो वो आ जाते हैं मीडिया पोस्ट में। लेकिन यहाँ पे printed matter usually carrying a sale message, तो ये डेफिनेशन में आ जाता है, किसकी डेफिनेशन में, डायरेक्ट पोस्ट की डेफिनेशन में आ जाता है। नेक्स्ट है आपके पास the bag containing unregistered and registered articles of letter mail is called. पत्र मेल के अपंजीकृत और पंजीकृत लेख वाले बैग को क्या कहा जाता है, mail bag, cash bag, account bag या फिर पार्सल बैग। तो मेल बैग कहा जाता है, ए ऑप्शन आपकी से आ जाएगी। Registered bag inside a mail bag containing cash bag is indicated by symbol. डाक थैले के अंदर पंजीकृत बैग के बीच में कैश बैग को किस प्रतीक के द्वारा दर्शाया जाता है? अब यहाँ पे तीन बैग आपके पास हो गए। सबसे पहले कौन सा, डाक थैला। डाक थैले के अंदर क्या है आपका पंजीकृत थैला है, ठीक है, रजिस्टर्ड बैग है, और उसके अंदर क्या है आपका कैश बैग है। तो जब इनको भेजा जाता है, सबसे पहले कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनको कौन कौन सी सील से बंद किया जाएगा। तो जो कैश बैग होता है उसको कैश सील से, और जो रजिस्टर्ड बैग होता है उसको इंश्योरेंस सील से, बीमा मोहर से बंद किया जाता है। और जो मेल लिस्ट होती है, अगर इस तरह से भेजा जाए, अगर पंजीकृत बैग के अंदर कैश बैग भी है तो उसको एफ सिंबल से डिनोट करके भेजा जाता है। तो कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी आपके पास, बी ऑप्शन से आ जाएगी। Minimum number of articles to be dispatched for airmail bag is. Airmail bag में भेजने के लिए लेखों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए, 10, 20, 50 या फिर 100। तो कितनी होनी चाहिए, 50 होनी चाहिए मिनिमम, तब जाके आपका एयरमेल बैग बनाया जाता है। What does the superscription C A P indicate? ठीक है, सुपरस्क्रिप्शन क्या होती है, ऊपरी लेख, जो एक्सेट्रा लिखा होता है, जैसे आपके, आपके आधिकारिक डाक लेख आते हैं तो उनके ऊपर वाई जी एस लिखा होता है, ऑल इंडिया गवर्नमेंट सर्विस लिखा होता है, तो वो क्या हो जाती है, सुपरस्क्रिप्शन, ऊपरी लेख। तो उसी तरह से अगर किसी के ऊपर सी ए पी लिखा होगा तो उसको क्या मतलब हो जाएगा, तो फुल फॉर्म आपको बतानी है, क्या हो जाएगी, कंटेन एयर पार्सल की, इसके अंदर क्या है, एयर पार्सल है, तो सी ए पी वर्ड का यूज़ किया जाता है, ऑप्शन आपकी से आ जाएगी। नेक्स्ट है आपके पास the weight of an airmail bag should not exceed. Airmail bag का वजन कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? तो देखिए जो स्पीड पोस्ट होती है ना इंटरनेशनल वाली, उसका भी 35 केजी होता है, लेकिन एयरमेल बैग का कितना होता है, सिर्फ 30 केजी हो सकता है मैक्सिमम। तो ये ऑप्शन आपकी सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following is correct, इनमें से कौन सा सही है? The face of an article is the side on which the address is written. लेख का मुख वह साइड होती है जिस तरफ पता लिखा हो, यानी कि मान लीजिए ये क्या है, ये है आपका आर्टिकल, तो इसका मुख कौन सा हो जाएगा, जिस तरफ आपके एड्रेस का, ठीक है, सेंडर का एड्रेस नहीं लिखना है आपने, आपने क्या देखना है, आपने देखना है जिस तरफ आपके प्राप्तकर्ता का एड्रेस लिखा हुआ है, तो वही साइड क्या हो जाएगी, उस लेख का मुख हो जाएगी। और दूसरा बोला गया facing mean arrangements of articles with address side upwards and addresses turned in the same direction. सम्मुखन शब्द का क्या अर्थ है, लेखों को इस तरह से व्यवस्थित करना ताकि उनके पते वाले भाग ऊपर की तरफ और एक ही दिशा में आ जाए तो उसको क्या कहा जाता है, सम्मुखन कहा जाता है, ठीक है। ये एक व्यवस्था होती है आर्टिकल्स की कि उनको एक तरह से एकत्र करके इकट्ठा करके रखा जाएगा और उनके पते वाले भाग ऊपर की ओर आ जाएं और एक ही दिशा में आ जाएंगे तो इसको क्या कहा जाएगा, सम्मुखन कहा जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, सी, ठीक है, दोनों ए एंड बी सही है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following is correct, निम्न में से कौन सा सही है। The term beat used in relation to R M S section means the portion of railway और steamer line over which the section work. तो यहाँ पे स्टीम नहीं स्टीमर आएगा। आरएमएस अनुभाग के संबंध में प्रयुक्त गश्त शब्द का अर्थ रेलवे या स्टीमर लाइन का वह भाग है जिसमें अनुभाग काम करता है, ठीक है। दूसरी क्या बोली गई है, term beat in relation to postman means the area within which they are required to perform their duty. Postman के संबंध में जब हम गश्त शब्द का प्रयोग करते हैं तो उसमें वो क्षेत्र आ जाता है जिसमें उन्हें अपने कर्तव्यों को निभाने की आवश्यकता होती है, यानी कि जिसमें उन्हें अपनी ड्यूटी करनी होती है, जहाँ पे डाक बांटनी होती है या जहाँ से डाक लानी होती है। Beat includes post office served by the official concern, संबंधित अधिकारी द्वारा जिस डाकघर में सेवा प्रदान की जाती है वह भी उसकी गश्त में शामिल है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा आपके पास डी, ये सारे ही सही है, ठीक है। ये ऑप्शन आपकी सही है, बी भी सही है और सी भी सही है। यहाँ पे आप ये वाला सही कर लेना, स्टीमर आएगा, ठीक है, स्टीमर लाइन। नेक्स्ट है आपके पास letters posted after the prescribed hours of closing the mail but within the time permitted and with prescribed late fee in addition to postage are called. ऐसा लेख जिसे डाक बंद करने के निर्धारित घंटों के बाद डाक शुल्क और विलंब शुल्क के भुगतान पर पोस्ट किया जाता है उसे क्या कहा जाएगा? Late letters, to late letters, missent articles या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो क्या कहा जाएगा उसको? लेट लेटर कहा जाता है, विलंबित पत्र उसको कहा जाता है, ठीक है। तो कौन सी आपकी ऑप्शन से आ जाएगी? इसमें से ऑप्शन आपकी आ जाएगी ए, ठीक है। यहाँ पे शुल्क नहीं है, विलंबित क्या जाएगा, विलंबित पत्र कहा जाता है, लेट लेटर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, ये article which has been erroneously forwarded by an office to an office other than the office of destination और by a route other than the prescribed one is called. वह वस्तु जो किसी कार्यालय द्वारा गंतव्य के कार्यालय के अलावा किसी अन्य कार्यालय में या निर्धारित मार्ग के अलावा किसी अन्य मार्ग से गलती से भेज दी जाती है। यानी कि यहाँ पे क्या हो गया कि एक कार्यालय था, ठीक है, कोई ऑफिस था, तो मान लीजिए वो आपका ही ऑफिस है, तो आपने क्या किया, एक लेख आपने भेजना कहीं और था, गलती से आपने किसी और जगह पे उसको भेज दिया, या जिस निर्धारित मार्ग से वो जाना था आपने उसकी बजाय किसी और मार्ग से भेज दिया, तो उस लेख को क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है मिससेंड आर्टिकल, ठीक है, मिससेंड आर्टिकल कहा जाएगा। बी ऑप्शन आपकी से आ जाएगी। और मिस डायरेक्टेड आर्टिकल कौन सा हो जाएगा, तो उसमें भी आप अपने ऑफिस की एग्जांपल ले लीजिए कि मान लीजिए आपने लिखना था इंग्लिश में एड्रेस, अब मेरी तरह आपकी भी इंग्लिश बहुत ज़्यादा कमज़ोर थी, आपने उसको गलत भाषा में, ठीक है, गलत भाषा नहीं, गलत इंग्लिश उसकी ट्रांसक्रिप्ट कर दी, यानी कि जो इंग्लिश में आपने एड्रेस लिखा वो लिख दिया गलत। अब क्या हो गया, गलत लिखने की वजह से वो आर्टिकल जाएगा गलत जगह पे, क्योंकि गलत एड्रेस से गलत जगह पे ही जाएगा, सही पे तो जा नहीं सकता।
तो गलत जगह पे जब वो चला गया तो गलत जगह पे पहुंचने पर उसको क्या कहा जाएगा, मिसडायरेक्टेड, कि इसको गलत निर्देशित कर दिया है, ठीक है। आपने अगर उसके ऊपर एड्रेस गलत लिख दिया तो वो ऑब्वियसली गलत जगह पे चला जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, मिसडायरेक्टेड। तो यहाँ पे इसका क्वेश्चन का सही आंसर आएगा बी, गलत भेजा गया लेख। Which of the following is incorrect, इनमें से कौन सा गलत है? Camp bags are due bags, camp bag देय बैग होते हैं। Camp bags are not due bags, camp bag देय बैग नहीं होते हैं। Camp bags are treated as unusual mail, इन्हें असामान्य मेल माना जाता है, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए। तो इसमें गलत आपका सिर्फ यही है कि जो कैंप बैग होते हैं ये ड्यू बैग होते हैं, ये देय बैग नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि जब इनकी ज़रूरत होती है इनको तभी बनाया जाता है, बिना वजह नहीं बनाया जाएगा। जैसे आपके रजिस्टर्ड बैग होते हैं, मेल बैग होते हैं, अकाउंट बैग होते हैं, इनको रोज़ बनाया जाता है, चाहे उसमें कुछ भी नहीं हो भेजने के लिए फिर भी बनाया जाएगा, तो वो क्या हो जाते हैं, ड्यू, अपेक्षित है, वो बनाने पड़ेंगे। लेकिन जो कैंप बैग होते हैं इनको तभी बनाया जाता है जब इनकी ज़रूरत होती है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following is the apex management body of department of post, निम्न में से कौन डाक विभाग का शीर्ष प्रबंधन निकाय है? तो कौन सा है? पोस्टल सर्विस बोर्ड है, पीएसबी है, तो कौन सी? बी ऑप्शन आपके पास सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, administrative jurisdiction of Maharashtra circle is, Maharashtra circle का प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र है। तो आप जब गुड मॉर्निंग का मैसेज भेजते हैं ना, आप शॉर्ट टर्म में क्या भेजते हैं, आप जीएमटी का इतना टाइम नहीं होता है ना कि गुड मॉर्निंग लिख के भेजें, तो क्या शॉर्ट टर्म में लिख देते हैं जीएम। तो यहाँ से एम का मतलब महाराष्ट्र और जी से गोवा, तो ये दोनों ही आते हैं इसमें, ठीक है। जीएम करके याद रख लेना, महाराष्ट्र का जब भी पूछा जाए या गोवा का जब भी पूछा जाए तो जीएम करके याद कर लेना, भाई गोवा का महाराष्ट्र ही आएगा, ठीक है, महाराष्ट्र आ जाएगा, state of Maharashtra and state of Goa, B option आपके पास सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following pair is incorrect in relation to headquarters of postal circle, postal circle के मुख्यालय के संबंध में निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? नॉर्थ ईस्टर्न का गुवाहाटी बोला गया है, जे का श्रीनगर, उसके बाद आपके पास आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा, तेलंगाना का हैदराबाद। तो ये देखिए तेलंगाना का सही है, हैदराबाद है, आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा है, जम्मू कश्मीर का श्रीनगर है, लेकिन उत्तर पूर्वी डाक सर्कल का कहाँ पे है? शिलोंग में है। इसमें टोटल आपके सिक्स स्टेट्स आते हैं, छहों के छः आपको नाम याद होने चाहिए, और उन सभी का हेडक्वार्टर कहाँ पे आ जाएगा? आपका आएगा शिलोंग में। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following function on Sunday and national holidays, निम्न में से कौन रविवार और राष्ट्रीय अवकाश के दिन भी काम करता है, ठीक है। इसको बेचारे को रविवार को भी छुट्टी नहीं है और जब नेशनल हॉलीडे होती है तब भी छुट्टी नहीं है, तो ये कौन सा होता है? नाइट पोस्ट ऑफिस है, हेड पोस्ट ऑफिस, मोबाइल, इनमें से कोई भी नहीं। तो नाइट पोस्ट ऑफिस होता है रात्रिकालीन डाकघर, ठीक है, इसको ना रविवार को छुट्टी होती है ना ही नेशनल पोस्टल हॉलीडे को।
अगला क्वेश्चन है आपके पास, the business hours for sale of postage stamps and stationery are generally. डाक टिकटों और स्टेशनरी की बिक्री के लिए व्यावसायिक घंटे आमतौर पर क्या होते हैं? For about six hours, for about seven five hours, for about seven hours during the entire working hours of the office. तो इसका सही आंसर आएगा D, during the entire working hours of the office. कार्यालय के पूरे काम के घंटों के दौरान जो पोस्ट ऑफिस में डाक टिकट और स्टेशनरी होती है उसको बेचने का काम चला रहता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following is incorrect, इनमें से कौन सा गलत है? Payment of postage is normally to be affected by mean of postage stamps. डाक शुल्क का भुगतान आमतौर पर डाक टिकटों के माध्यम से किया जाता है, यानी कि आप जो डाक शुल्क का भुगतान करते हैं पोस्ट ऑफिस में जब भी आप लेटर को पोस्ट करने जाते हैं तो नॉर्मली कैसे किया जाता है, उसके ऊपर डाक टिकट चिपका के किया जाता है। Revenue stamps can be used for payment of postage. राजस्व टिकटों का उपयोग डाक शुल्क के भुगतान के लिए किया जा सकता है क्या नहीं किया जा सकता है? जो राजस्व टिकट होते हैं, रेवेन्यू स्टैम्प्स होते हैं, इनका यूज़ आप पेमेंट ऑफ पोस्टेज के लिए नहीं कर सकते हैं। Postage charges can be paid by means of impression of a franking machine. डाक शुल्क का भुगतान फ्रैंकिंग मशीन की छापों के माध्यम से किया जाता है, ठीक है, ये भी हो जाएगा। तो इसमें से हमें बताना है इनकरेक्ट कौन सा है, तो कौन सा आ जाएगा, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी ना। ये वाला गलत है कि आप रेवेन्यू स्टैम्प्स का यूज़ पेमेंट ऑफ पोस्टेज के लिए कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। या तो आप क्या कर सकते हैं, जो पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं डाक टिकट उनका यूज़ करेंगे, या फिर फ्रैंकिंग मशीन की इंप्रेशन का यूज़ भी किया जा सकता है। Which of the following is correct, इनमें से कौन सा सही है? Every letter, packet or parcel has to be stamped with date stamp of at least two post offices. प्रत्येक पत्र, पैकेट या पार्सल पर कम से कम दो डाकघरों की तारीख मोहर लगनी चाहिए। और ये दो वाले जो पोस्ट ऑफिस होंगे, एक होगा आपका ऑफिस ऑफ पोस्टिंग, दूसरा होगा ऑफिस ऑफ डिलीवरी, वितरण का डाकघर जो होगा और दूसरा पोस्टिंग का कार्यालय। इन दोनों डाकघरों की कम से कम प्रत्येक पत्र, पैकेट और पार्सल पर एक मोहर लगनी चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके पास, post office can not take any special precaution to secure the safety of fragile articles. नाजुक वस्तुओं की सुरक्षा के लिए डाकघर कोई विशेष सावधानी नहीं बरतेगा। तो आप कोई भी टूटने वाला सामान अगर किसी भी लेख के अंदर भेज रहे हैं तो वो टूट जाता है रास्ते में, तो उसमें पोस्ट ऑफिस की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी और उसको सुरक्षा देने की भी पोस्ट ऑफिस की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी कि आपके लेख में आपने ऐसा सामान डाल दिया है जो टूट सकता है, तो पोस्ट ऑफिस उसको कोई अधिक सुरक्षा भी नहीं देगा कि वो बच जाए, ठीक है, उसको जैसे वैसे भेज दिया जाएगा, क्योंकि आगे किसको क्या पता इसमें क्या है, तो वो आपकी जिम्मेदारी रहेगी, पोस्ट ऑफिस की जिम्मेदारी नहीं होती है। When wax cloth is used for the protection of a parcel, it should be used as an inside cover. जब किसी पार्सल की सुरक्षा के लिए मोम के कपड़े का उपयोग किया जाता है तो इसे अंदर के कवर के रूप में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। ऊपर के सभी 27 की सही ऑप्शन आपके पास आ जाएगी डी, ये सारे के सारे ही सही हैं। प्रत्येक पत्र, पैकेट, पार्सल पर दो डाकघरों की तारीख मोहर लगनी चाहिए और उसके बाद कोई भी आप नाजुक सामान भेजते हैं तो उसकी सुरक्षित के सुरक्षा के लिए पोस्ट ऑफिस की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। और जब भी वैक्स क्लोथ आप यूज़ करें तो उसको इनसाइड कवर की तरह यूज़ करें, आउटसाइड कवर की तरह नहीं करना है।
अगला क्वेश्चन आपके पास, public are advised not to use sealing wax for seals outside. जनता को सलाह दी जाती है कि वे सीलिंग वैक्स का उपयोग किसको बाहर से सील करने के लिए ना करें। Registered letters and packets, insured letters and packets, unregistered letters and packets या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो जो अपंजीकृत पत्र और पैकेट होते हैं उनको बाहर से सील करने के लिए उपयोग ना करें। तो 28 की सी ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी, C. Letter boxes marked for letters only should be used for the posting of cable. पत्र के लिए चिन्हित लेटर बॉक्स का उपयोग किसकी पोस्टिंग के लिए किया जाना चाहिए? अगर किसी भी लेटर बॉक्स के बाहर ये चीज़ लिखी हुई है फॉर लेटर्स ओनली, तो उसमें क्या क्या भेजा जा सकता है? लेटर्स और दूसरा कौन सा, पोस्ट कार्ड। तो इन दोनों को भेजा जा सकता है। 29 किसी ऑप्शन आपके पास आ जाएगी बी। आगे आपके पास stamps should be affixed to which corner of the address side. पता पक्ष के किस कोने में डाक टिकटें चिपकानी चाहिए? तो कहाँ पे चिपकाई जाती हैं? तो ये मैं बहुत बार वीडियोस में बता चुका हूँ। ये आपका आर्टिकल है, यहाँ पे निचले कोने में, ठीक है, ये कौन सा हो जाएगा, राइट हैंड बॉटम कॉर्नर। तो यहाँ पे एड्रेसी का एड्रेस आ जाएगा, इसमें ऊपर क्या लिखा जाएगा, यहाँ पे डाक टिकट चिपकाए जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे आपका लिखा जाएगा सेंडर का एड्रेस इस वाले कोने में, ठीक है, ये कौन सा, बॉटम लेफ्ट हैंड कॉर्नर। तो यहाँ पे ये वाला कौन सी साइड आ जाएगी जहाँ पे डाक टिकट लगेंगे, ये आ जाएगी आपके पास top right hand corner, right hand top. तो यहाँ पे ऑप्शन आपकी इसे आ जाएगी। Who is responsible for safe custody of insurance seal? बीमा मोहर की सुरक्षित अभिरक्षा के लिए कौन जिम्मेदार होगा? Head sorting assistant, mail sorting assistant, system administrator या इनमें से कोई भी नहीं। तो थर्टी फर्स्ट की सही ऑप्शन आपके पास आ जाएगी ये हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट जो होता है, प्रधान छंटाई सहायक, वो इसके लिए जिम्मेदार रहेगा। Which of the following stamps is supply to every set? निम्न में से कौन सी मोहर की आपूर्ति प्रत्येक सेट को की जाती है? Date stamp, name stamp, date detained late fee, not paid stamp या फिर ऑल the above. तो ये सभी स्टैम्प्स दी जाती हैं, डी ऑप्शन आपकी से आ जाएगी, ठीक है। डेट स्टैम्प भी दी जाएगी, नेम स्टैम्प भी दी जाती है और ये जो detained late fee not paid वाली स्टैम्प है ये भी दी जाती है। एक्चुअल में ये लगाई कहाँ पे जाती है ये आपको पता होना चाहिए। तो जो अति विलंबित पत्र होते हैं, टू लेट लेटर्स होते हैं, उनके ऊपर ये वाली मोहर लगाई जाती है और फिर उनको अगले प्रेषण तक रोक के रखा जाता है, तो वो हो जाते हैं टू लेट लेटर्स, ठीक है। तो ये वाली मोहर उनके ऊपर लगाई जाएगी। Mail abstract is divided into how many parts? Mail जो डाक सार होता है इसको कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो इसको दो भागों में विभाजित किया गया है और कौन कौन से हैं वो, मेल्स और बैग्स हैं, ठीक है, इन दो भागों में विभाजित किया गया है। और देखिए आपके ये ट्रांजिट सेक्शन के लिए एम फोर्टी टू फॉर्म के ऊपर बनता है और जो मेल ऑफिस होता है ये बनता है उसके लिए एम फोर्टी थ्री फॉर्म के ऊपर। तो दोनों ये रिपीट करके पूछे जाते हैं बार बार कि यहाँ पे तो पूछ लिया कि डाक सार को कितने भागों में बांटा गया है, तो कई बार पूछा जाता है इसमें आपके आते हैं रिसिप्ट्स आती हैं, डिस्पैचेस आती हैं, एक साइड में रिसिप्ट प्राप्तियाँ, दूसरी साइड में प्रेषण आ जाते हैं, तो उसके नीचे नीचे क्या आएगा, ठीक है, इसमें अब फिर टोटल में बैलेंस होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, तो वही पढ़ लेना है पूरा। वो पूछे जाते हैं क्वेश्चन, यहीं से घुमा फिरा के थोड़ा पूछ लिया जाता है, आपने नहीं पढ़ा है आप नहीं कर पाएंगे तो कर लीजिएगा उसको, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following is incorrect in connection with preparation of daily report. दैनिक रिपोर्ट तैयार करने के संबंध में निम्न में से कौन सा गलत है? Daily report is submitted to superintendent.
दैनिक रिपोर्ट अधीक्षक को भेजी जाती है, उसको सबमिट करनी चाहिए, उसको प्रस्तुत करनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। Daily report is written by record officer, ये गलत हो जाएगा। जो डेली रिपोर्ट होती है उसको हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट के द्वारा लिखा जाता है, और कहाँ से, rough notebook of the set, ठीक है, जो सेट की रफ नोटबुक होती है वहाँ से लिखेगा आपका head sorting assistant. Entries in the daily report is numbered in one consecutive series, दैनिक रिपोर्ट में प्रविष्टियों को एक क्रमागत श्रृंखला में क्रमांकित किया होना चाहिए, ये भी सही है। तो यहाँ पे हमें क्या बताना है कौन सा गलत है, तो गलत कौन सी ऑप्शन आ जाएगी, B, daily report is written by record officer, जो कि गलत है। हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट प्रधान छंटाई सहायक के द्वारा ये लिखी जाएगी। Which of the following rule of postal manual volume 7 deals with duties and responsibilities of mail guard and agent? Postal manual volume 7 का निम्न में से कौन सा नियम मेल गार्ड और एजेंटों के कर्तव्यों और जिम्मेदारियों से संबंधित है? तो यहाँ पे 35 की सी ऑप्शन आपके पास आ जाएगी बी, रूल नंबर 105 जो है इनसे संबंधित है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, the duties of head postman is, head postman के क्या कर्तव्य हैं? To convey cash and to the treasury और टाउन एसोज, कोषागार या टाउन एसोज से या उन तक नकद पहुंचाने का काम ये करता है। To take out for delivery articles that have been returned by other postman as unclaimed और रिफ्यूज्ड, अन्य डाकियों द्वारा लावारिस या अस्वीकृत के रूप में लौटाए गए लेखों को वितरण के लिए ले जाना। अब क्या होता है ना कि जो बाकी पोस्टमैन होते हैं जब भी वो आर्टिकल्स को एज अनक्लेम्ड यानी कि उसका अगर आर्टिकल का मृत एड्रेस ही है जो प्राप्त करता है वो मृत हो चुका है, मर चुका है, या फिर उसको लेने से इनकार कर दिया, तब भी वो एक बार किसको, हेड पोस्टमैन को इशू किए जाते हैं और वो देखेगा कि क्या उनका वितरण हो सकता है या नहीं, और अगर हो सकता हो तो वो उनका वितरण भी करेगा। और उसके बाद आपके पास to work in place of any postman who is temporarily absent, अस्थायी रूप से अनुपस्थित रहने वाले किसी डाकिए के स्थान पर कार्य करना। अगर कोई पोस्टमैन आपका अस्थायी रूप से, ठीक है, वो एकदम से कहीं पे छुट्टी पे चला जाता है तो उसकी जगह पे काम करना, ये भी उसका कर्तव्य होता है। तो इसका सही आंसर आएगा डी, हेड पोस्टमैन के ये सारे ही काम हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following is incorrect, इनमें से कौन सा गलत है? Each postman's beat is fixed by post master, प्रत्येक पोस्टमैन की गश्त पोस्ट मास्टर के द्वारा तय की जाती है, बिल्कुल सही है। जो आपकी गश्त होती है किसी भी पोस्टमैन की उसको कौन निर्धारित करेगा? Post master. Postman while on duty are not prohibited for distributing advertisements on behalf of the members of the public. Postman duty पर रहते हुए जनता के सदस्यों की ओर से विज्ञापन वितरित करने के लिए प्रतिबंधित नहीं है, ठीक है। वो जनता की ओर से कोई भी चीज़ जो है, कोई भी एडवर्टाइजमेंट, कोई भी विज्ञापन, हैंडबिल्स वगैरह उनको वितरित नहीं करेंगे। If the addressee of an article cannot be found on the given address, inquiry regarding his change, changed address should be made from his neighbors. यदि दिए गए पते पर प्राप्तकर्ता नहीं मिलता है तो उसके बदले हुए पते के बारे में पड़ोसियों से पूछताछ करनी चाहिए।
तो किसी ने अगर अपना पता बदल लिया है और पोस्ट ऑफिस में नहीं बताया तो डाकिया उसके पड़ोसियों से उसके नए पते के बारे में पता कर सकता है, और अगर उसको पता चलता है तो उस नए एड्रेस के ऊपर उसको रिडायरेक्ट भी कर सकता है। तो 35 में हमें क्या बताना है, कौन सा गलत है, तो यहाँ पे इसका सही आंसर आएगा बी, ठीक है। पोस्टमैन ड्यूटी पर रहते हुए जनता के सदस्यों की ओर से विज्ञापन वितरित करने के लिए प्रतिबंधित नहीं है, ऐसा नहीं है कि प्रतिबंधित होगा, ठीक है। वो जनता की ओर से हैंडबिल्स वगैरह, विज्ञापन वगैरह इन सभी को वितरित नहीं करेगा जब वह ड्यूटी पर होगा, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ है कि वो ऐसा ऐसा करने के लिए प्रतिबंधित नहीं है, तो यहाँ पे आपकी बी ऑप्शन सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following is correct if the addressee refuses to sign an acknowledgement but merely sign the receipt. निम्न में से कौन सा सही है? यदि प्राप्तकर्ता एक पावती पर हस्ताक्षर करने से इनकार करता है लेकिन केवल रसीद पर हस्ताक्षर करता है, वो क्या करता है कि आपने जो रसीद लेके गए हैं साथ में उसके ऊपर उसने साइन कर दिया लेकिन एक्नॉलेजमेंट के ऊपर साइन करने से इनकार कर दिया, तो क्या लेख का उसको वितरण किया जाएगा? बिल्कुल लेख उसको वितरित कर देना चाहिए, और जो एक्नॉलेजमेंट रहेगी, जो पावती रहेगी, उसको उसके ऊपर उस चीज़ के बारे में कि उसने इनकार कर दिया उस चीज़ के बारे में टिप्पणी लिखकर उसको सेंडर को भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पे 38 की सी ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास सी, पहले लेख उसको वितरित कर दिया जाएगा और पावती पर इनकार के संबंध में एक टिप्पणी लिखी जानी चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following rule of postal manual volume 6 part 3 is related to delivery to illiterate addressee. Postal manual volume 6 भाग 3 का कौन सा नियम अनपढ़ प्राप्तकर्ता को वितरण से संबंधित है? तो यह है रूल नंबर 97, तो यहाँ पे आपका कौन सा सही आएगा, यहाँ पे आएगी सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है आपके पास, फॉर्म M S twenty seven is, M S twenty seven क्या होता है? पोस्टमैन बुक होती है ना, डाकिए की जो पुस्तक होती है कौन से फॉर्म के ऊपर बनाई जाती है? एम एस ट्वेंटी सेवन के ऊपर बनाई जाती है। Which of the following particulars should always be furnished in the address in the case of mails for defence services personnel serving in army and air force which are to be delivered through army post office. सेना या वायु सेना में सेवारत सुरक्षा सेवा कर्मियों के लिए डाक के मामले में निम्न में से कौन सा विवरण हमेशा पते में प्रस्तुत किया जाना चाहिए जो सेना के डाकघरों के माध्यम से वितरित किए जाने हों। यानी कि आपने क्या किया, आपने एयरफोर्स या आर्मी में कोई भी आपका रक्षा सेवा कर्मी है उसके लिए डाक भेजनी है तो कौन कौन सी चीज़ें उसके बारे में लिखनी पड़ेंगी, number, rank, name, unit, care of 56 और 99 APO के ऊपर उसको भेजना पड़ेगा, ऑल the above. तो डी ऑप्शन आपकी सी आ जाएगी, ठीक है। उसका रैंक कौन सा है, नंबर क्या है, क्योंकि उनको नंबर दिया जाता है एक स्पेसिफिक, वो लिखा जाएगा, और उसका नाम क्या है, यूनिट वगैरह, ये सारी चीज़ें लिख के उनको केयर ऑफ 56 या केयर ऑफ 99 APO के पते पर भेजना चाहिए। Which of the following is indefinite address, निम्न में से कौन सा एक अनिश्चित पता है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर अनिश्चित पते वाला कोई लेख होगा तो क्या होगा, तो वो उसका वितरण जो है डाकघर के द्वारा नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे हमें बताना है कौन सा इनडेफिनेट अनिश्चित पता है। चीफ सेक्रेटरी शिमला, उसका नॉन कमीशनड ऑफिस मेरठ, president of officers mess Delhi, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ये सारे अनिश्चित पते हैं, ठीक है, इनकी एक बार डेफिनेशन कर लेनी है, वो इंपॉर्टेंट है। और ये भी साथ में ये तो सामने पता चल रहा है, ठीक है, इतना सा एड्रेस नहीं होता भाई, पूरी तरह से आपको अच्छे से एड्रेस लिखना होता है, ठीक है, कहाँ का वो कमीशन का या प्रेसिडेंट कहाँ का है, जो भी सेक्रेटरी है वो कहाँ का है, वो पूरा विद आपका पिन कोड वगैरह जो भी रहेगा वो सारी चीज़ें लिखी जानी चाहिए। Post boxes are available on rent at certain post offices as may be determined in this behalf by किराएदार किराए पर पोस्ट बॉक्स की सुविधा कुछ एक डाकघरों में उपलब्ध होती है, ये किसके द्वारा निर्धारित किया जाएगा? तो ये किसके द्वारा किया जाता है? Head of circle, head of division, sub division या फिर पोस्ट मास्टर। तो सर्कल प्रमुख के द्वारा इस चीज़ का निर्धारण किया जाता है। तो यहाँ पे कौन सा आंसर सही आ जाएगा आपके पास? ए आंसर सही आ जाएगा। और जो आपकी पोस्ट बैग वाली सुविधा होती है तो ये सभी डिलीवरी पोस्ट ऑफिस में उपलब्ध रहेगी, चाहे वहाँ पे पोस्ट बॉक्स सिस्टम हो या ना हो, लेकिन आपकी पोस्ट बैग वाली सुविधा सभी वितरण डाकघरों में अवेलेबल रहेगी। Which of the following is incorrect in connection with post box? Post box के संबंध में निम्न में से कौन सा गलत है? Prescribed rent is to be paid in advance, निर्धारित किराया उसका अग्रिम भुगतान आपको करना पड़ेगा। जो भी आपका किराया रहेगा पोस्ट बॉक्स का उसको आपको एडवांस में पेमेंट करनी पड़ेगी। No renter is entitled to demand that a post office of any particular number should be allotted to him. कोई भी किराएदार यह मांग नहीं कर सकता है कि उसे उसी विशेष संख्या का पोस्ट बॉक्स नंबर दिया जाए जो उसकी मर्जी का है, ठीक है। जो पोस्ट ऑफिस देगा वो उसको स्वीकृत करना पड़ेगा, ना ही वो इस चीज़ के लिए करेगा कि उसको किसी स्पेसिफिक नंबर का पोस्ट ऑफिस बॉक्स दिया जाए और ना ही किसी स्पेशल लेन में या उसकी गली वगैरह में, ठीक है, जहाँ पे मिल गया उसको हाथ जोड़ के ले लेना है बस। A deposit in respect of post box can not be adjusted against any other post box. किसी एक पोस्ट बॉक्स के लिए जमा राशि को किसी अन्य पोस्ट बॉक्स के लिए समायोजित नहीं किया जा सकता है। एक के लिए, एक पोस्ट बॉक्स के लिए आपने कोई डिपॉजिट किया हुआ है, कोई जमा किया हुआ है, तो उसको दूसरे पोस्ट ऑफिस के लिए एडजस्ट नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या बताना है कौन सा गलत है, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? D. Which of the following is correct, इनमें से कौन सा सही है? Parcel weighing above ten K G in weight will be delivered only at the post office window. दस किलोग्राम से अधिक वजन वाले पार्सल की विंडो डिलीवरी सिर्फ डिलीवरी जो है सिर्फ पोस्ट ऑफिस की खिड़की पर की जाएगी। टेन के जी का पार्सल, टेन के जी से ऊपर का कोई भी पार्सल है तो उसका जो वितरण है वो डाकघर में ही किया जाता है, ठीक है, डाकघर विंडो पर किया जाएगा। An article insured for more than three hundred will be delivered only at post office window. तीन सौ रुपये से अधिक का बीमित लेख केवल डाकघर की खिड़की पर ही वितरित किया जाएगा। मान लीजिए अब कोई लेख है उसको इंश्योर किया गया है तीन सौ रुपये से अधिक के लिए, ठीक है, तो उसका जो वितरण है वो भी डाकघर खिड़की पर किया जाएगा, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो सही कौन सा आ जाएगा? ए वाली सही है। और जो सेकंड में है यहाँ पे क्या आना चाहिए था, फाइव हंड्रेड रुपीज़ से, पाँच सौ रुपये से अधिक का कोई भी आपका इंश्योर्ड लेख है उसका वितरण डाकघर खिड़की पर किया जाना चाहिए। और बीमित लेख होगा, ठीक है, बीमित सॉरी बीमित तो हो गया आपका, इंश्योर्ड हो गया, लेकिन अगर क्या होता वो वैल्यू पेबल मूल्य दे होता तब कितना हो जाना था, हंड्रेड रुपीज़, तब हंड्रेड रुपीज़ से अधिक होने पर विंडो डिलीवरी की जानी थी।
Which of the following is correct when an insured article issued for delivery is not accepted by the addressee? निम्न में से कौन सा सही है जब डिलीवरी के लिए जारी किया गया बीमित लेख प्राप्तकर्ता द्वारा स्वीकार नहीं किया जाता? It will not be sent out for second time, इसे दूसरी बार बाहर नहीं भेजा जाएगा। क्यों नहीं भेजा जाएगा, आगे देखते हैं। An intimation of its arrival will be made over to him, इसके आने की सूचना सिर्फ प्राप्तकर्ता को दी जाएगी। Article will be delivered at post office on presentation of the intimation with the receipt and acknowledgement. लेख को डाकघर में रसीद और पावती के साथ सूचना पर्ची प्रस्तुत करने पर ही वितरित किया जाएगा। All the above D option आपकी सही आ जाएगी। ठीक है, आपने क्या हुआ कि कोई भी आपका इंश्योर्ड आर्टिकल था, पहली बार उसको जब भेजा गया वितरण के लिए तो उसका वितरण नहीं हो पाया, तो उसको सेकंड टाइम बाहर नहीं भेजा जाएगा, उसके आने की सूचना दी जाएगी और तीसरा उसकी विंडो डिलीवरी की जाएगी, इंटीमेशन स्लिप साथ में लानी पड़ेगी, तो इस तरह से उसका वितरण किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following is incorrect, इनमें से कौन सा गलत है? If the amount to be recovered on a VP article exceeds rupees 100, an intimation of its arrival will be sent to the addressee. यदि किसी वीपी लेख पर वसूल की जाने वाली राशि सौ रुपये से अधिक है तो उसके आने की सूचना प्राप्तकर्ता को भेजी जाएगी। तो मैंने थोड़ी देर पहले ही बोला, अगर कोई मूल्य देय लेख होगा तो सौ रुपये से अधिक होने पर विंडो डिलीवरी की जाएगी, यानी कि उसके आने की सूचना जो है वो सिर्फ प्राप्तकर्ता को दी जाएगी, पहली सही आ जाएगी। If the amount to be recovered on VP article does not exceed 100, the article will be delivered to addressee at the addressee's residence. यदि किसी वीपी लेख पर वसूल की जाने वाली राशि सौ रुपये से अधिक नहीं है तो लेख प्राप्तकर्ता के निवास पर प्राप्तकर्ता को ही दिया जाएगा। ठीक है, अगर सौ रुपये से कम है तो उसके घर पर उसको वितरित किया जा सकता है, उसके निवास स्थान पर किया जाएगा, और सौ रुपये से अधिक होने पर उसकी विंडो डिलीवरी की जाएगी। If the amount to be recovered on a VP article be not below rupees 20 and the article is taken delivery of at the counter of post office, the amount may be paid in cash or by check. यदि किसी वीपी वस्तु पर वसूल की जाने वाली राशि बीस रुपये से कम नहीं है और वस्तु की विंडो डिलीवरी की जा रही है, ठीक है, काउंटर पर उसे दिया जा रहा है, तो जो भुगतान है वो नकद में भी किया जा सकता है या चेक में भी किया जा सकता है। ठीक है, बीस से अधिक होने पर आप उसको चेक के माध्यम से भी पे कर सकते हैं। क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा आपके पास डी, इनमें से कोई भी गलत नहीं है। फोर्टी सेवन की सही ऑप्शन आपके पास आ जाएगी D. Redirection fee of unclaimed and refused parcel within delivery area of the post office of issue. जारी करने वाले डाकघर के वितरण क्षेत्र के भीतर लावारिस या मना किए गए पार्सल का पुनर्निर्देशन शुल्क क्या होगा? नौ रुपये फ्री ऑफ कॉस्ट, तीन रुपये या फिर छः रुपये, तो कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। तो जब भी आपका पार्सल एज अनक्लेम्ड और रिफ्यूज वापस किया जाता है, वापस रिटर्न किया जाता है, तो कोई भी चार्जेस उसके ऊपर रिडायरेक्शन के नहीं लिए जाते हैं।
Person changing their address should furnish the information regarding change of address at which post office. अपना पता बदलने वाले व्यक्तियों को पता परिवर्तन की सूचना कौन से डाकघरों में देनी चाहिए? Place which they are leaving, जिस स्थान से वो जा रहे हैं, place to which they are going, या जिस जगह पे वे जाएंगे, ठीक है, बोथ एंड भी इनमें से कोई भी नहीं, तो दोनों डाकघरों को, जिस जगह से वो जा रहे हैं वहाँ के डाकघर को भी और जिस नई जगह पे वो जाएंगे वहाँ के डाकघर को भी अपने पते के परिवर्तन के संबंधित जो भी चीज़ें होंगी वो उनको बता देनी चाहिए। अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है डिपार्टमेंट का, written instructions for every change of address will not ordinary be attended for a attended for a longer period than. पते के प्रत्येक परिवर्तन के लिए लिखित निर्देश सामान्यतः कितनी अधिकतम अवधि तक रहते हैं? तो ये मैक्सिमम आपके कितने महीनों तक रहेंगे? तीन महीनों। उसके बाद आपको फिर से नए जो है इंस्ट्रक्शन देनी पड़ेंगी। अब यहाँ पे देखिए क्या चीज़ हो जाती है, यहाँ पे मैं थोड़ा बता देता हूँ। इसमें आपने दो तरह की इंस्ट्रक्शंस देंगी होंगी, आपने सोचा होगा कहीं पे आपको क्या हो जाता है, कहीं पे आपको तीन साल वाली इंस्ट्रक्शन आती है। थ्री इयर्स वाली इंस्ट्रक्शन में किसके लिए होती है? जब भी प्राप्तकर्ता अपने सिवा किसी तीसरे व्यक्ति को अपने लेख लेने के लिए अधिकृत करता है पोस्ट ऑफिस को, तो वो वाली इंस्ट्रक्शन आपकी तीन साल तक चलती हैं। और दूसरी पते में परिवर्तन से संबंधित वाली जो इस क्वेश्चन में हमने की, ये सिर्फ तीन महीने चलेंगी। दोनों में फ़र्क रखना, सिर्फ यही दो इंस्ट्रक्शन है पूछी जाती है कि एड्रेस ही जो देता है एक तीन साल चलती है, एक तीन महीने, दोनों में आप पता होना चाहिए कौन कितना टाइम चलेगी। चलिए उसके बाद आपके जीके के question, which of the following is the largest union territory of India. निम्न में से कौन भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है? चंडीगढ़, पौंडीचेरी, अंडमान निकोबार आइलैंड या फिर इनमें लक्षद्वीप। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर 61 का आएगा सी, अंडमान निकोबार आइलैंड है। Which of the following place is unlikely to be affected by a cyclone. निम्न में से कौन सा स्थान चक्रवात से प्रभावित होने की संभावना नहीं है? चेन्नई, मंगलोर, पुरी या फिर अमृतसर। तो अमृतसर नहीं है, ठीक है, बाकी आपके समुद्री किनारों पे बसे हुए शहर हैं, ठीक है, आपके स्टेट हैं, तो इनके यहाँ पे आ सकता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, is the executive head of state government. राज्य सरकार का कार्यकारी प्रमुख कौन होता है? तो ये होता है गवर्नर, बी ऑप्शन आपकी सही आ जाएगी। How many articles are there in Indian constitution. भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो तीन सौ पचानवे हैं। कौन सी से ऑप्शन आएगी? ए। अगला क्वेश्चन है, Hari Prasad Chaurasia is renowned player of. Hari Prasad Chaurasia किसके लिए प्रसिद्ध थे? ठीक है, किस चीज़ के लिए वो प्रसिद्ध थे, माने जाते थे? तो बंसुरी वादक थे। सी ऑप्शन आपकी सही आ जाएगी। With which sport is the word double drop associated. Double drop शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो ये आपका बैडमिंटन से जुड़ा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का 66 का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी। अगला क्वेश्चन आपके पास, in which language was the Shrimad Bhagavad Gita originally written. Shrimad Bhagavad Gita मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई है? संस्कृत में लिखी गई है। ए ऑप्शन आपकी सही आ जाएगी। Who gave the Inquilab Zindabad slogan. इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने दिया था, ठीक है, भगत सिंह जी के द्वारा दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी। अगला क्वेश्चन आपके पास, the mantra do or die was given by.
करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था महात्मा गांधी ने। सी ऑप्शन आपकी से आ जाएगी। अगला आपका इनमें से कौन सा कारक नैतिक और अनैतिक व्यवहार की भावना व्यवहार को प्रभावित करता है? तो नैतिक दुविधा, ठीक है, एथिकल डायलेमा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास से। तो ये था आपके पास उड़ीसा सर्कल का पोस्टमैन मेल कार्ड का, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन पेपर था। फोर आपके हमने टोटल कितने सिक्सटी क्वेश्चंस किए हैं, सिक्सटी में से फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस तो आपके सही होने चाहिए इस तरह के क्वेश्चन पेपर में। तो बहुत ही आसान था, ठीक है। और बाकी रेगुलर क्लासेस के लिए आपको मैसेज कर देना है, ठीक है, स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे, और जुड़ जाना है हमारे साथ। और बाकी इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की, क्योंकि जब आप इनको खुद सॉल्व करेंगे आपको देखना बहुत सारी चीज़ें नई नई पता चलेंगी। आप जब इनको समझ के सॉल्व करेंगे आपको ये पता चल जाएगा भाई आपको और कहाँ पे मेहनत करने की ज़रूरत है, आपको कौन से टॉपिक में और अधिक मेहनत करनी है, आप कितना कर पाते हैं कौन से टॉपिक या फिर कौन से आपके, जैसे आपके जीके में अच्छे हैं तो जीके पहले करेंगे या मैथ पहले करेंगे या डीओपी वाला पहले करेंगे, उस चीज़ के बारे में आपको पेपर से पहले तैयारी करनी पड़ती है। हथियार आपको घर से बना के लेके जाने पड़ेंगे, वहाँ पे जाके कुछ नहीं बनेगा, ठीक है ना प्लान बनते हैं ना ही फिर पता चलता है, ठीक है। एक क्वेश्चन फंस गया तो फिर आप घूम जाते हैं। तो इस तरह का क्वेश्चन पेपर इसलिए होता है कि एक आधा क्वेश्चन आप फंस जाए उसमें टाइम वेस्ट ना करें, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें, ठीक है, जो है बाद में उसके बाद में उसको देखेंगे जो नहीं आता है। तो इस तरह से आपको थोड़ी स्ट्रेटजी बनानी पड़ती है पहले से ही, तभी एग्जाम अच्छे से क्लियर होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू.